आप सभी को मेरा यानी Neelam Saxena का प्यार भरा नमस्कार। तो एक बार फिर हाजिर हूँ मैं अपनी, अपने कविता के गुलदस्ते के साथ हर ट्यूसडे की तरह। तो जब तक कुछ लोग जुड़ते हैं, मैं आपको बताना चाहूँगी, शायद आपने मेरे फेसबुक पेज पे भी देखा होगा कि मेरी एक नई पुस्तक आने वाली है। ये अंग्रेज़ी कविताओं की पुस्तक है और एक कॉन्टेस्ट भी चल रहा है मेरे पेज पे जिसमें आपको टाइटल गेस करना है और लकी ड्रॉ द्वारा जो है इसका विनर घोषित किया जाएगा। तो आप लोग भी ज़रूर पार्टिसिपेट करें उस, उस कॉन्टेस्ट में। और गायत्री जोशी ज्वाइन कर ली हैं, thank you Gayatri. सरिता ने भी ज्वाइन कर लिया है, हाय सरिता। सरिता आज तुम्हारे नाम पे एक कविता है तो तुम ज़रूर उसका इंतज़ार करना। अरुण सक्सेना जी ने ज्वाइन कर लिया है और बिहारी जी ने ज्वाइन कर लिया है। जय दुर्गा, नरेंद्र जी, पुष्पा जी जो कि अच्छी कवित्री हैं, गुड इवनिंग लिख रही हैं। बिहारी जी नमस्कार लिख रहे हैं, डिंकू जी नमस्ते लिख रहे हैं। मेरे पेज पे काफ़ी लोग आ गए हैं। और जो है अब समय है कि मैं शुरू करूं अपनी कविताओं का सिलसिला। गायत्री जोशी मुझे अपनी पुस्तक पर बधाई दे रही हैं, बहुत शुक्रिया। सरिता भी बधाई दे रही हैं, शुक्रिया। तो शुरू करते हैं कविताओं का सिलसिला और जैसा कि मैं करती हूँ एक फोर लाइनर की से शुरुआत करूँगी। और आज आप लोगों को ये बताना चाहूँगी कि मेरी जो कविताएं हैं, ये आज की कविताएं बहुत पुरानी हैं, करीब 20-22 साल पुरानी है, पता नहीं कितनी पुरानी है। ये तब लिखी थी मैंने जब मैंने इनको पब्लिश करने का कभी सोचा भी नहीं था, परंतु बाद में ये दिल से नामक एक काव्य संग्रह में पब्लिश हुई हैं ये कविताएं। तो शुरू करती हूँ एक फोर लाइनर से कि आराइश एक ख्याल में तबस्सुम की लाली है, खियाबा ए दिल में खिल रही गुल हज़ार। आराइश एक ख्याल में तबस्सुम की लाली है, खियाबा ए दिल में खुल खिल रहे गुल हज़ार। सिर्फ और सिर्फ तेरी कुर्बत की खातिर लेती रहूंगी दहर में जन्म मैं बार बार। सिर्फ और सिर्फ तेरी कुर्बत के खातिर लेती रहूंगी दहर में जन्म मैं बार बार। तो पहली कविता जो आज आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ उसका शीर्षक है तेरा नाम लिखा। बारिश की बूंदों से तेरा नाम लिखा, बादलों के पत्तों पर पैगाम लिखा। बारिश की बूंदों से तेरा नाम लिखा, बादलों के पत्तों पर पैगाम लिखा।
मस्त बूंदें जो लगी तन मन छेड़ने, हवाओं के झूलों पर सलाम लिखा। मस्त बूंदें जो लगी तन मन छेड़ने, हवाओं के झूलों पर सलाम लिखा। हवाएं अल्हड़ न माने कोई बतियां, अपने दिल का हाल तमाम लिखा। हवाएं अल्हड़ न माने बतियां, अपने दिल का हाल तमाम लिखा। तरु पर गुल लहरा कर गा रहे थे गीत, मैंने खुशबुओं में तेरा गुणगान लिखा। तरु पर गुल लहरा कर गा रहे थे गीत, मैंने खुशबुओं में तेरा गुणगान लिखा। खुशबू इठलाती हुई जो फैलने लगी, हाथों पर तुझे हिना से सरे आम लिखा। खुशबू इठलाती हुई जो फैलने लगी, हाथों पर तुझे हिना से सरे आम लिखा। हुई जो ज़रा आहट तो दचक गई मैं, न जाने क्यों ये मैंने ए हम जुबां लिखा। हुई जो ज़रा आहट तो दचक गई मैं, न जाने क्यों ये मैंने ए हम जुबां लिखा। जो ना भी लिखती तो समझ जाते तुम, फिर बिना सोचे क्यों मैंने अरमान लिखा। जो नहीं भी लिखती तो समझ जाते तुम, फिर बिना सोचे क्यों मैंने अरमान लिखा। तो ये थी मेरी पहली कविता। आ, आप लोगों से सभी से एक दरख्वास्त यहाँ पे करना चाहूँगी कि ये कविता और बुक टॉक्स यानी लिटरेचर का पेज है और लिटरेचर के पेज पे अपनी थोड़ी जो ये है सीमा में रहें। कुछ लोग सीमा के बाहर चले जाते हैं तो हमें उनको बैन करना पड़ता है और बैन करना हमें भी अच्छा नहीं लगता। तो आप लोग ऐसे ही कमेंट्स लिखें जो कि बर्दाश्त में हो और बर्दाश्त के बाहर ना हो। ये हमारी पेज की नहीं, आपकी गरिमा बताते हैं, आपका कैरेक्टर दिखाते हैं। तो अरुण सक्सेना जी बहुत खूब लिख रहे हैं, बहुत शुक्रिया। शोभा बुआ जी ने ज्वाइन कर लिया है, आप ज्वाइन करती हैं तो बहुत अच्छा लग, लगता है। राजेश कुमार जी, जय दुर्गा जी, सरिता वाह लिख रही हैं, डिंकू जी बहुत ही शानदार लिख रहे हैं, श्रवण कुमार ब्यूटीफुल लिख रहे हैं, सुनील जोशी जी वहाँ बहुत खूब लिख रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। और पुष्पा जी लिख रही हैं युवा युवा कविता, हाँ आज सारी ही युवा युवा कविताएं हैं पुष्पा। तो दोस्तों बढ़ते हैं एक फोर लाइनर की ओर कि तुम्हारे तसव्वुर में गर मेरी मौजूदगी है तो तुमको मुझ तक आना ही होगा। तुम्हारे तसव्वुर में गर मेरी मौजूदगी है तो तुमको मुझ तक आना ही होगा। खोद खोद कर मेरी हर नज़्म के मोती अपनी रूह को उनसे मिलाना ही होगा। खोद खोद कर मेरी हर नज़्म के मोती अपनी रूह को उनसे मिलाना ही होगा। कहते हैं ना कि कवि के पास पहुँचने के लिए उसकी हर नज़्म को पढ़ना और जानना, समझना बहुत ज़रूरी होता है। तो कुछ यहाँ कमेंट्स जो आए हैं उनको लेने की कोशिश करती हूँ। सरिता जी वाह लिख रही हैं, बॉबी जी नाइस लिख रहे हैं, डिंकू जी लिख रहे हैं, सही बात कही आपने, बहुत शुक्रिया। मनीषा ने ज्वाइन कर लिया। हेलो मनीषा, आपके बिना भी ये काव्य गोष्ठी अधूरी लगती है, आदत हो गई है आपकी। सुनील जी जो कि बहुत अच्छे कवि हैं, उन्होंने भी ज्वाइन कर लिया है। और सुरेखा जी लिख रही हैं, जी ज़रूर ध्यान रखें, सही कहा। Thank you Surekha. Surekha मेरी बहुत अच्छी दोस्त हैं, बहुत क्लोज़ फ्रेंड हैं और बहुत अच्छी कवयित्री भी हैं और सोलो शो यही ऑर्गेनाइज करती हैं। विक्की जी सही बात लिख रहे हैं, शोभा बुआ जी लिख रही हैं, ठीक कहा तुमने। सुमेश जी ने ज्वाइन कर लिया है, गुलमुला जी ने ज्वाइन कर लिया है, सरिता वॉ लिख रही हैं। <laughs> लिटरेरी वॉरियर ग्रुप जो कि हमारा ग्रुप है वो लिख रहे हैं, मोती मिल गए। और राज जी नाइस लिख रहे हैं, गायत्री जी लिख रही हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। और भी कई कमेंट्स हैं तो अभी सारे कमेंट्स नहीं ले पाऊँगी, परंतु आप लोगों को पता ही है मैं बाद में सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ। और अगर कोई ख़राब कमेंट्स होते हैं तो उसको हमारे एडमिन्स तुरंत उस पर्सन को डिलीट ही बैन भी कर देते हैं, उसके कमेंट्स भी डिलीट कर देते हैं, तो ज़रा सावधानी से कमेंट करें। तो पेश है मेरी अगली कविता जिसका शीर्षक है भीगा न मन। आज मौसम की निराली थी बात, महक रहे थे बहारों के जज्बात, हवाएं मचलती रहीं सारी सारी रात, बारिश बहुत हुई छम छम, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन। आज मौसम की निराली थी बात, महक रहे थे बहारों के जज्बात, हवाएं मचलती रहीं सारी सारी रात, बारिश बहुत हुई छमछम, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन। बरखा ने सबका दिल बहलाया, शाखों को खुशी से हिलाया, कलियों को मुस्कुराना सिखाया, प्रफुल्लित था हर कण कण, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन। बरखा ने सबका दिल बहलाया, शाखों को खुशी से हिलाया, कलियों को मुस्कुराना सिखाया, प्रफुल्लित था हर कण कण, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन। बिजुरी रानी मस्त हो लहराई, अलबेली कोयल भी झूमी गाई, अल्हड़ मोरनी ने ली अंगड़ाई, बजने लगी दसों दिशा में सरगम, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन। बिजुरी रानी मस्त हो लहराई, अलबेली कोयल भी झूमी गाई, अल्हड़ मोरनी ने ली अंगड़ाई, बजने लगी दसों दिशा में सरगम, फिर भी भीगा न मन, फिर भी भीगा न मन।
आज रात सपनों में तुम आना, प्यार की मीठी मीठी बातें सुनाना, जो रूठ जाऊं तो तुम मुझे मनाना, प्रीत के खिल उठेंगे सुमन, शायद तब भीग उठे मेरा मन, शायद तब भीग उठे मेरा मन। आज रात सपनों में तुम आ जाना, प्यार की मीठी मीठी बातें सुनाना, जो रूठ जाऊं तो तुम मुझे मनाना, प्रीत के खिल उठेंगे सुमन, शायद तब भीग उठे मेरा मन, शायद तब भीग उठे मेरा मन। तो ये थी मेरी आज की दूसरी कविता। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया, ये आज जो कविताएं मैं प्रस्तुत कर रही हूँ ये बीस एक साल पुरानी कविताएं हैं। दो चार कमेंट्स लेने की कोशिश करूँगी। गरिमा ने लिखा है क्या बात, संजय नाइस लिख रहे हैं, हीरा लाल जी तालियां बजा रहे हैं, जय दुर्गा जी नाइस लिख रहे हैं, हीरा लाल जी गुड लिख रहे हैं, अपर्णा जी जो कि बहुत अच्छी कवयित्री हैं ज्वाइन कर ली हैं और नमस्कार लिख रही हैं, नमस्कार आपको। अरुण जी लिख रहे हैं बहुत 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 खूब वाकई। तो जो है रोहित जी वेरी नाइस लिख रहे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का जो जुड़े हैं। अब एक फोर लाइनर पेश करना चाहूँगी। तस्वीर उनकी अपने दिल में सजा ली, मिश्री सी बातें उनकी तन मन में बसा ली। तस्वीर उनकी अपने दिल में सजा ली, मिश्री सी बातें उनकी तन मन में बसा ली। वो हमें चाहें या ना चाहें ये तो फिक्र ही नहीं, आखिर हमने उनसे नहीं रब से थी रजा ली। वो हमें चाहें या न चाहें ये तो फिक्र ही नहीं, आखिर हमने उनसे नहीं रब से थी रजा ली। तो जो अगली कविता मैं आपके सामने पेश करने जा रही हूँ उसका शीर्षक है मोहब्बत की इबादत। इससे पहले दो चार कमेंट्स लेने की कोशिश करती हूँ। ये शकील जी आप नंबर क्यों लिख रहे हैं? यहाँ कोई जॉब ऑफर अपॉइंटमेंट नहीं है इस पेज पे। सरिता वहाँ लिख रही हैं, शुक्रिया। संगीता जुड़ गई हैं, राकेश हरिओम लिख रहे हैं, शोभा बुआ जी लिख रहे हैं, रूठना और मनाना यही जीवन है। जी बिल्कुल बुआ जी, सही कहा आपने। और जय दुर्गा जी लिख रहे हैं, आकाश भट्ट, अपर्णा जी लिख रही हैं, बहुत बढ़िया, बहुत शुक्रिया अपर्णा जी। गरिमा लिख रही हैं, शायद भीग उठे मेरा मन, शुक्रिया। संजय जी जो कि बहुत अच्छे कवि हैं वो भी ज्वाइन कर लिए हैं, नमस्कार लिख रहे हैं। मेरे पेज से कोई एडमिन वाह वाह लिख रहे हैं। और कुसुम लता जी बहुत खूब लिख रही हैं, इरफान जी, जय जी जुड़ गए हैं और सरिता वाह लिख रही हैं। तो बढ़ते हैं आगे। मोहब्बत की इबादत। इश्क में दोनों साथ निभाएं तो सोहबत होती है, गुलशन में गुल महकते हैं और जन्नत होती है। इश्क में दोनों साथ निभाएं तो सोहबत होती है, गुलशन में गुल महकते हैं और जन्नत होती है। कदम बढ़ाकर रुक सा जाता है जब कोई दीवाना, तो ये दिलो दीवानगी पे एक तोहमत होती है। कदम बढ़ाकर रुक सा जाता है जब कोई दीवाना, तो ये दिलो दीवानगी पे एक तोहमत होती है।
इल्ज़ाम लगाना है आसान, मिल ही जाती है वजह, पर यह तो सबसे बड़ी तौहीन मोहब्बत होती है। इल्ज़ाम लगाना है आसान, मिल ही जाती है वजह, पर यह तो सबसे बड़ी तौहीन मोहब्बत होती है। दिलरुबा का खुदा सा पूजा जाना इश्क का रूप है, इसी से तो मोहब्बत की सच्ची इबादत होती है। दिलरुबा का खुदा सा पूजा जाना इश्क का रूप है, इसी से तो मोहब्बत की सच्ची इबादत होती है। खुशनुमा हो जाती हैं शामें, खुशनुमा से नज़ारे, इबादत ही तो दर्द मोहब्बत की रंगत होती है। खुशनुमा हो जाती हैं शामें, खुशनुमा से नज़ारे, इबादत की तो दर्द मोहब्बत की रंगत होती है। तो ये थी मेरी कविता। दोस्तों, हम उस ज़माने के हैं जब मोहब्बत को इबादत माना जाता था, पूजा माना जाता था। तो उसी इस पे थी ये मेरी कविता। आशा है आपने इसको पसंद किया होगा। तो बढ़ते हैं आगे, एक फोर लाइनर सुनाना चाहूँगी आपको। महकी तो हूँ मैं पर अधूरी अधूरी, चहकी तो हूँ मैं पर अधूरी अधूरी। महकी तो हूँ मैं पर अधूरी अधूरी, चहकी तो हूँ मैं पर अधूरी अधूरी। देख सरिता की कलकल को लगा, इस तरह मैं भी बहक जाऊँ कभी पूरी पूरी। देख सरिता की कलकल को लगा, इसकी तरह मैं भी बहक जाऊँ कभी पूरी पूरी। तो कुछ कमेंट्स ले लेते हैं। ज्ञान जी नाइस वन लिख रहे हैं, सरिता सत्य लिख रही हैं और मनीषा लिख रही हैं आज दिल्ली का मौसम भी बहुत प्लेजेंट हो रहा है, शायद मेरी कविता की वजह से। कहते हैं ना जैसे तानसेन ने गाना गाया था तो बारिश हो गई थी, वैसे ही कुछ होगा शायद। और बिजनेश जी लाइक लिख रहे हैं और जय जी नाइस वैल्यू लिख रहे हैं, सुनील जी लिख रहे हैं वहाँ बे, बेहद खूबसूरत कविता, बहुत शुक्रिया। गरिमा लिख रहे हैं इबादत ही दर्द मोहब्बत की रंगत होती है, बहुत बिल्कुल आपको अच्छा लगा, बहुत शुक्रिया। सरिता सुपर लिख रही हैं, पुष्पा लिख रही हैं it's raining here and enjoying with your poem, वाह वाह, साथ में चाय भी पी रही हैं ना। तो बढ़ते हैं आगे और ये कविता सरिता के नाम, जो कि हमारे ग्रुप की जो है एडमिन भी हैं, सरिता। ये इससे पहले ये बताना चाहूँगी कि ये कविता मैंने तब लिखी थी जब मैंने इमेजिन किया था, एक नदी के किनारे मैं बैठी थी और मैंने इमेजिन किया था कि किस तरह नदी सागर की तरफ बहती हुई चली जाती है, मानो जैस, जैसे वो सागर के प्रेम के इंतज़ार में बह रही हो।
ए सरिता, तुम बहती रहती हो कल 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 किसके इंतज़ार में? ए सरिता, तुम बहती रहती हो कल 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 किसके इंतज़ार में? चलती ही जाती हो पल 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 किसके प्यार में? चलती ही जाती हो पल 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 किसके प्यार में? गुनगुनाती रहती हो गुनगुन गुनगुन किसके इंतज़ार में? गुनगुनाती रहती हो गुनगुन गुनगुन किसके इंतज़ार में? लहराती ही जाती हो रुंझुन रुंझुन किस एतबार में? लहराती ही जाती हो रुंझुन रुंझुन किस एतबार में? कौन है वो सुकुमार जो तुम्हें पास बुलाता है? साजन है या कोई बैरी जो तुम्हारे ही गीत गाता है? कौन है वो सुकुमार जो तुम्हें पास बुलाता है? साजन है या कोई बैरी जो तुम्हारे ही गीत गाता है? भाग्यशाली हो तुम कि किसी को तुम्हारी आस तो है, किसी को तुम्हारे होने का प्यार भरा एहसास तो है। भाग्यशाली हो तुम कि किसी को तुम्हारी आस तो है, किसी को तुम्हारे होने का प्यार भरा एहसास तो है। शायद उसी आस के सहारे तुम बहती ही जाती हो, शायद उसी एहसास के साथ तुम मस्त गुनगुनाती जाती हो। शायद उसी आस के सहारे तुम बहती ही जाती हो, शायद उसी एहसास के साथ तुम मस्त गुनगुनाती जाती हो। तो ये थी मेरी कविता सरिता। कुछ कमेंट्स लेने की कोशिश करती हूँ और हरिवंश जी को कविता पसंद आई, संदीप जी ज्वाइन कर लिए हैं, वीर जी वेरी गुड लिख रहे हैं, सरिता नमस्कार लिख रही है। आशा है आपके नाम की कविता अच्छी लगी आपको। हर्ष सुपर लिख रहे हैं और सरिता वाहा लिख रही हैं, मनीषा वंडरफुल रेसिटेशन बोल रही हैं, thank you. रघुवीर जी को पोएम पसंद आई, सुनील जी वाह जी वाह लिख रहे हैं और सुखविंदर जी नाइस लिख रहे हैं और सरिता गुड बोल रही हैं और प्रियंका कुमारी लिख रही हैं आपकी कविता बहुत ही अच्छी है, बहुत शुक्रिया। और निवी लिख रही है बहुत सुंदर, बहुत शुक्रिया। नवीन जी नमस्ते लिख रहे हैं और धर्मेंद्र जी भी नमस्ते लिख रहे हैं, सरिता सुपर लिख रही हैं और दिलीप जी वाह वाह बहुत खूब लिख रहे हैं, गरिमा लवली लिख रही हैं और उपेंद्र जी को भी पोएम पसंद आई। तो दोस्तों जैसे कि मैं एक बार फिर से दोहराना चाहूँगी, ये कविताएं <laughs> मैंने करीब 20 साल पहले लिखी थी। आजकल तो मैं फ़िलासॉफिकल पोएम्स ज़्यादा लिखती हूँ, परंतु ये कुछ अलग अंदाज़ की कविताएं हैं जो आज आपके सामने मैं लेकर आई हूँ। तो पेश है एक फोर लाइनर। जो राहें हैं तो तराने भी गाए जाएंगे, जो तराने होंगे तो अफसाने भी होंगे। जो राहें हैं तो तराने भी गाए जाएंगे, जो तराने होंगे तो अफसाने भी होंगे। बजने दो साज, गूंजने दो अल्फाज, राहों में बढ़ने के वही बहाने भी होंगे। बजने दो साज, गूंजने दो अल्फाज, राहों में बढ़ने के वही बहाने भी होंगे, है ना।
तो जो है अपर्णा जी लिख रही हैं, अपना अस्तित्व मिटाकर प्रेम में समर्पण, समर्पित हो जाती है। जी हाँ, सरिता का कुछ ऐसा ही नियम है और ये बात उस समय मुझे बहुत ही खूबसूरत लगी थी। गरिमा जी लवली लिख रही हैं, उपेंद्र जी को पोएम पसंद आई, बिजनेश जी को पोएम पसंद आई और मेरी पेज से कोई एडमिन ब्यूटीफुल पोएम लिख रही हैं और पुष्पा लिख रही हैं प्यारी सरिता। ये मेरी कविता सरिता के लिए है या सरिता त्रिपाठी के लिए है? <laughs> नवीन जी लिख रहे हैं आपकी कविता बहुत अच्छी है। और सरिता आहा लिख रही हैं, मनीषा लिख रही हैं आपका मूड भी फ्रेश फ्रेश है। <laughs> जी हाँ, मेरा मूड एकदम फ्रेश है आज। और जो जीशन जी लिख रहे हैं आपकी कविता बहुत अच्छी है। निशा लवली लिख रही हैं, बहुत शुक्रिया आप सभी का। और मनीषा लिख, एग्री लिख रही हैं, धर्मेंद्र जी सुपर लिख रहे हैं। तो अगली कविता जो है वो मैंने एक मेल की तरफ से एक फ़ीमेल के लिए लिखी है और इसका शीर्षक है मेरी गज़ल तुम जैसी। तुम जो मेरी गज़ल में मेरे रूबरू हो गई, मेरी गज़ल भी तुम जैसी खूबसूरत हो गई। तुम जो मेरी गज़ल में मेरे रूबरू हो गई, मेरी गज़ल भी तुम जैसी खूबसूरत हो गई। तुम्हारी आँखों में प्यार भरी कोई अदा है, मेरी गज़ल भी तुम्हारी तरह नशीली हो गई। तुम्हारी आँखों में एक प्यार भरी कोई अदा है, मेरी गज़ल भी तुम्हारी तरह नशीली हो गई। तुम्हारे रस भरे होठों पर रंगत की लाली है, मेरी गज़ल भी उन रंगों से रंगीली हो गई। तुम्हारे रस भरे होठों पर रंगत की लाली है, मेरी गज़ल भी उन रंगों से रंगीली हो गई। तुम्हारी बिंदिया यूँ चमक रही है जैसे कोई सितारा, मेरी गज़ल भी उस चमक से प्रज्वलित हो गई। तुम्हारी बिंदिया यूँ चमक रही है जैसे कोई सितारा, मेरी गज़ल भी उस चमक से प्रज्वलित हो गई। बजने लगी तुम्हारी चूड़ियों की सुरीली खन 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 खन, मेरी गज़ल भी उस मधुर आवाज़ सी सुरमई हो गई। बजने लगी तुम्हारी चूड़ियों की सुरीली खन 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 खन, मेरी गज़ल भी उस मधुर आवाज़ सी सुरमई हो गई। बज उठी जो तुम्हारे पाँव की पायल छन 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 छन, मेरी गज़ल भी कुछ आनंदित कुछ प्रफुल्लित हो गई। गज़ल ने मुझ पर प्यार के छेड़ दिए हैं रंग, मेरी हालत भी कुछ रुमानी सी हो गई। गज़ल ने मुझ पर प्यार के छेड़ दिए हैं रंग, मेरी हालत भी कुछ रुमानी सी हो गई। तुम जो मेरी गज़ल में मेरे रूबरू हो गई, मेरी गज़ल भी तुम जैसी खूबसूरत हो गई। तो ये थी मेरी कविता मेरी गज़ल तुम जैसी। आ, कुछ कमेंट्स लेने की कोशिश करते हैं। सुरेंद्र जी वेरी नाइस लिख रहे हैं, प्रहलाद जी वेरी नाइस लिख रहे हैं, मनीषा जी बहुत सही लिख रही हैं कि नो पर्सनल कमेंट्स प्लीज़। ये मैं दो बार दोहरा चुकी हूँ और तीसरी बार कहूँगी कि ये पेज जो है ये सरस्वती देवी का पेज है, लिटरेचर का पेज है और इस पे भद्दे कमेंट अच्छे नहीं लगते। काइंडली उसको अवॉइड करिए, नहीं तो आपको बैन कर दिया जाएगा। कई लोग यहाँ पे बैठे हैं जो कि एडमिन्स हैं और बैन कर देते हैं। पुष्पा जी को कविता पसंद आई, सरिता जी वाह लिख रही हैं, अलका जी ने भी ज्वाइन कर लिया है और नमस्कार लिख रही हैं। नमस्कार अलका जी, आपको देख के बहुत अच्छा लगा। सपना जी ज्वाइन कर लिए हैं, लिख रही हैं hello Neelam ji regards. Hello Sapna ji, बहुत अच्छा लगा आपने ज्वाइन किया। सुखविंदर जी वाह जी वाह लिख रहे हैं, अलका जी क्या बात लिख रही हैं, सरिता थम्स अप लिख रही हैं और प्रियंका लिख रही हैं आपकी कविता आपके जैसी खूबसूरत है। गायत्री बहुत सुंदर लिख रही हैं और निशा जी को कविता पसंद आई, दिलीप जी तालियां बजा रहे हैं, सरिता जी बहुत सारा प्यार दे रही हैं और ऐश ने भी ज्वाइन कर लिया है, हेलो लिख रही हैं, हेलो। और नवीन जी, राजा जी, विजय जी, आप सबने भी ज्वाइन किया हुआ है। तो अगली कविता के पहले एक फोर लाइनर। उड़ू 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 मैं आसमान में, रंग है नहीं नए मेरे अरमान में। उड़ू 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 मैं आसमान में, रंग है नए मेरे अरमान में। झूलूं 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 मैं बहारों में, खुशियां हैं कितनी इस जहान में। झूलूं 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 मैं बहारों में, खुशियां हैं कितनी इस जहान में। ढूंढने से खुशी भी मिलती है, ढूंढने से गम भी मिलता है। आपको क्या ढूंढना है ये आपके ऊपर है। तो गरिमा जी सुंदर लिख रही हैं और बालाजी नमस्ते लिख रहे हैं। कुमार सिंह जी को पोएम पसंद आई। तो अगली कविता जो मैं सुनाने जा रही हूँ उसका शीर्षक है मेरे आसमान। मोहब्बत ने मेरे दिल का पता मांगा, मैंने दे दिया उसे तेरा नाम। चाहत ने मुझसे कोई संदेश मांगा, मैंने लिख दिया तुझे सलाम। मोहब्बत ने मेरे दिल का पता मांगा, मैंने दे दिया उसे तेरा नाम। चाहत ने मुझसे कोई संदेश मांगा, मैंने लिख दिया तुझे सलाम। उल्फत ने कहा कोई गीत गाऊं, मैं कर बैठी तेरा गुणगान। प्यार ने पूछा किस पथ है मुझे जाना, मैंने उसे दिखा दिए तेरे निशान। उल्फत ने कहा कोई गीत गाऊं, मैं कर बैठी तेरा गुणगान। प्यार ने पूछा किस पथ है मुझे जाना, मैंने उसे दिखा दिए तेरे निशान। आशिकी ने कहा मुझे सुकून की छाँव देगी, मैंने मांग लिया उससे तेरी बाहों का आसमान। प्रीत ने कहा मैं इतराती हूँ किस पर, मैंने कहा मुझे है तुझ पर गुमान। आशिकी आशिकी ने कहा मुझे सुकून की छाँव देगी, मैंने मांग लिया उससे तेरी बाहों का आसमान। प्रीत ने कहा मैं उतराती इतराती हूँ किस पर, मैंने कहा मुझे है तुझ पर गुमान।
स्नेह ने पूछा कि आखिर कौन हूँ मैं? मैंने कहा, मैं हूँ तेरी पहचान। वफा ने पूछा, मैं कहाँ रहना चाहूँगी? मैंने उसे बता दिया, तेरा दिल है मेरा धाम। स्नेह ने पूछा कि आखिर कौन हूँ मैं? मैंने कहा, मैं हूँ तेरी पहचान। वफा ने पूछा, मैं कहाँ रहना चाहूँगी? मैंने उसे बताया, तेरा दिल है मेरा धाम। जो तू सूरज, मैं तेरी छाया, तेरी किरण, ते, तेरी हम जुबां। जो तू चाँद, मैं तेरी चांदनी, तेरी रोशनी, मेरी मुस्कान। हमदम मेरे तेरी ये परछाई है थोड़ी सी बावरी, थोड़ी बेजुबान। मझधार में उसको छोड़ न जाना, क्योंकि वो मानती है तुम्हें आसमान, क्योंकि वो मानती है तुम्हें आसमान। तो ये थी मेरी कविता, आशा है आपको पसंद आई होगी। और कुसुम प्रसाद जी हेलो लिख रहे हैं, सरिता थम्स अप कर रही हैं, हर्ष जी हैं, गोपी जी हैं, और जो है अलका जी लिख रही हैं, वाह सही बात, खुशी हमारे अंदर ही है। शोभा जी, शोभा बुआ जी लिख रही हैं, सच में जन्नत होती है, वाह बहुत शुक्रिया बुआ जी। और शिवाजी वाघ नाइस लिख रहे हैं, नवीन जी को पोएम पसंद है, कुसुम जी बहुत खूब लिख रहे हैं, अपर्णा जी वाह बहुत सुंदर लिख रही हैं, मनीषा लिख रही हैं beautiful and a different poem, बीस साल पुरानी है जैसे कि मैंने कहा, कम से कम बीस साल पुरानी। सरिता तालियां बजा रही हैं, सुरेखा बहुत खूब लिख रही हैं, गायत्री लिख रही हैं अनुपम अद्भुत रचना, बहुत शुक्रिया। मनीषा लिख रही हैं enjoyed listening to it, thanks dear. Nasir ji हैं, सरिता जी उम्दा लिख रही हैं, सुनील जी लिख रहे हैं बहुत सुंदर प्रस्तुति, शोभा जी लिख रही हैं वंडरफुल, अपर्णा जी लिख रही हैं ब्यूटीफुल सेशन, मधुरा जी ने भी ज्वाइन किया है। तो अगली कविता के पहले एक फोर लाइनर। अदा की मिसाल है, शान है, नज़ाकत भी है, ये कली बहार बनकर जहां को महकाएगी। अदा की मिसाल है, शान है, नज़ाकत भी है, ये कली बहार बनकर जहां को महकाएगी। तो जब तुम जब भी सोचो कि थक रहे हो, हार रहे हो, ये कली तुम्हारे रुखसार पर मुस्कान खिलाएगी। तुम जब भी सोचो कि थक रहे हो, हार रहे हो, ये कली तुम्हारे रुखसार पर मुस्कान खिलाएगी। तो अगली कविता का शीर्षक है एक कली खिली है। उमंगों से वो हरी हरी है, आशाओं की एक कली खिली है, सलोनी सपनों से भरी भरी उसे एक नई उम्मीद मिली है। उसकी आंखों में छाई है मस्ती, उसके रूप में एतबार है, उसकी अदा है कुछ अलबेली, उसकी लचक में खुमार है। न जाने क्यों ये कली मुझे लगती है मेरे ख्वाबों के जैसी, कली जैसी ही नाजुक, कली जैसे ही नाजुक के ख्वाब, उनकी भी तरंगे उसके खुमार जैसी। कहीं मुरझा न जाए कली, मैं नींद में भी डर सी जाती हूँ, रहे यूं ही उसकी दुनिया हरी भरी, यही दुआ रब से चाहती हूँ, यही दुआ रब से चाहती हूँ।
तो अब आखिरी कविता की ओर बढ़ने से पहले एक फोर लाइनर। तुझे सोचने का मज़ा और है, यूं लगता है जैसे जन्नत को छू लिया। तुझे सोचने का मज़ा और है, यूं लगता है जैसे जन्नत को छू दिया। तू मेरी मोहब्बत को नहीं पहचानता तो क्या, मैंने तो बड़ी नज़ाकत से तुझे दिल दिया। तू मेरी मोहब्बत को नहीं पहचानता तो क्या, मैंने तुझे बड़ी नज़ाकत से दिल दिया। तो आ, कुछ कमेंट्स लेने की कोशिश करती हूँ। विनीता जी आ, ने ज्वाइन कर लिया है, आपका आशीर्वाद मिलता है तो बहुत अच्छा लगता है। दोस्तों आप बहुत ही अच्छी कविता हैं और आप कह रही हैं प्यार ही प्यार, बहुत शुक्रिया। अंजलि जी भी बहुत बढ़िया लिख रही हैं। सुरेखा लिख रही हैं क्या बात कही वो मानती हूँ तुम्हें आसमान। कुसुम जी लिख रहे हैं बहुत खूब। और ऐश बहुत खूब लिख रही हैं। सुचित्रा वर्मा वहाँ लिख रही हैं। कृष्णा जी नाइस लिख रहे हैं। पुष्पा बहुत खूब लिख रही हैं। और अलका जी लिख रही हैं बेहद खूबसूरत कविता। संतोष जी हाय नीलम लिख रही हैं। हाय संतोष जी, आज जो मैं कविताएं सुना रही हूँ ना, ये करीब 20-25 साल पुरानी है। लव you लिख रही हैं, लव you संतोष. धर्मेंद्र बहुत अच्छा लिख रहे हैं। संजय जी बहुत बढ़िया लिख रहे हैं। अंजलि जी को कली पसंद आई। सरिता को बढ़िया लिख रही हैं। गायत्री लिखी है उम्मीद मिली है, वाह वाह। डिंकू जी बहुत खूब लिख रहे हैं। संतोष जी खूबसूरत लिख रही हैं। और संजय जी लिख रहे हैं फोर लाइनर हरदम की तरह बढ़िया। गायत्री लिख रही हैं बहुत खूब, वाह वाह। और संतोष जी बहुत खूबसूरत प्रस्तुति लिख रही हैं। और जो है भजन लाल जी लिख रहे हैं आपकी फोर लाइनर सुंदर लगा, बहुत शुक्रिया। और सरिता जी थम्स अप लिख रही हैं। तो पेश है आज की आखिरी कविता, मैं और मेरे सपने। कुछ अल्हड़ कुछ उतावला, ख्वाबों का एक बुलबुला, मेरे सपनों को सजा गया, दिखा गया आसमान खुला खुला। कुछ अल्हड़ कुछ उतावला, ख्वाबों का एक बुलबुला, मेरे सपनों को सजा गया, दिखा गया आसमान खुला खुला। मैंने उम्मीद के दिए जलाए, झोंके हवा के तुम्हें करीब लाए, गुम हो गई सिमट गई मैं, तुम थे मेरे नस नस में समाए। मैंने उम्मीद के दिए जलाए, झोंके हवा के तुम्हें करीब लाए, गुम हो गई सिमट गई मैं, तुम थे मेरे नस नस में समाए। मैं और तुम थे इतने पास, बाहों का तुम्हारे ओढ़ लिया लिबास, समेट लिए वो लम्हे मैंने कि पल भी खास साथ भी खास। मैं और तुम थे इतने पास, बाहों का तुम्हारे ओढ़ लिया लिबास, समेट लिए वो लम्हे मैंने कि पल भी खास साथ भी खास।
जागी तो टूट गया मेरा सपना, लगा कुछ भी तो नहीं रह गया अपना। पर फिर नज़र आ गया वो बुलबुला, कहने लगा देख लो फिर एक सपना। जागी तो टूट गया मेरा सपना, लगा कुछ भी तो नहीं रह गया अपना। पर फिर नज़र आ गया वो बुलबुला, कहने लगा देख लो फिर एक सपना। कभी सपनों से डर कर भाग जाती हूँ, कभी उनको वाचती हूँ मन ही मन। सोच सोच कर घबरा सी जाती हूँ मैं, क्या सपनों में ही सिमटा रहेगा जीवन? कभी सपनों से डरकर भाग जाती हूँ, कभी उनको वाचती हूँ मन ही मन। सोच सोच कर घबरा सी जाती हूँ मैं, क्या सपनों में ही सिमटा रहेगा जीवन? तो ये थी मेरी आज की आखिरी प्रस्तुति। दो चार कमेंट्स लेने की कोशिश कर रही हूँ। और जो है शोभा बुआ जी लिख रही हैं, तुम्हारी दुआ कबूल हो, बहुत शुक्रिया। संतोष सुंदर और प्रेम दे रही हैं। भजन लाल जी लिख रहे हैं, आपकी फोर लाइन सुंदर अच्छा लगा। और राम बिहारी जी हैं, संतोष जी बेहद खूबसूरत लिख रही हैं। देवेंद्र जी कह रहे हैं आप बहुत अच्छा कहते हैं। संतोष जी बहुत सारा प्यार दे रही हैं, बहुत शुक्रिया संतोष जी। और मुकेश जी को कविता पसंद आई। सरिता जी बढ़िया लिख रही हैं। देवेंद्र जी आप कहाँ से हो लिख रहे हैं? भाई मैं आसमान से तो नहीं हूँ, धरती से ही हूँ। संतोष जी लिख रहे हैं don't miss my five hearts. No I didn't. Ramdhan ji तालियाँ बजा रहे हैं। अंजलि जी वाह वाह लिख रही हैं। नवीन जी लिख रहे हैं बहुत ही सुंदर है कविता। सरिता जी फूल दे रही हैं। और कैमुद्दीन जी वेरी इंस्पायरिंग पोएम्स लिख रहे हैं। और सरिता जी लाजवाब लिख रही हैं। मनीषा नाइस लिख रही हैं। अंजलि जी बहुत बेहद बढ़िया प्रस्तुति लिख रही हैं। गायत्री प्रस्तुतिकरण गजब का है, दीदी लिख रही हैं। पुष्पा वाह वाह लिख रही हैं। संतोष वाह लिख रही हैं। सुचित्रा क्या बात है मैम लिख रही हैं। और देवेंद्र प्रकाश अंशु जी हैं। और शोभा बुआ लिख रही हैं। इतनी जल्दी समय ख़त्म हो जाता है, फिर आ जाती हूँ ना मैं अगले मंगलवार आपके सामने और कविताएं सुनाने। तो ये मेरी आज की कविता थी, परंतु एक फोर लाइनर के साथ ख़त्म कर करना चाहूँगी कि पूर्णता ना ही मिले तो अच्छा है, कुछ ख्वाहिशें अधूरी ही रहने दो। पूर्णता ना ही मिले तो अच्छा है, कुछ ख्वाहिशें अधूरी ही रहने दो। कुछ करने की चाहत तो बसती है इनमें, इन्हें दरिया के पानी सा बहने दो। कुछ करने की चाहत तो बसती है इसमें, इन्हें दरिया के पानी सा बहने दो। तो दोस्तों, आप सब जुड़े, बहुत अच्छा लगा। जिनके कमेंट्स मैं नहीं पढ़ पाई, ज़रूर पढ़ूंगी। बुआ जी thank you लिख रही हैं। अरे बुआ जी आपका धन्यवाद कि आप जुड़ी। सरिता ताली बजा रही हैं, मुकीम जी नाइस लिख रहे हैं, सुचित्रा लाजवाब लिख रही हैं, मनीषा वहाँ लिख रही हैं। तो आप सबका एक बार बहुत बहुत धन्यवाद। संतोष जी की राइटिंग लिख रही हैं, गायत्री जी तालियां बजा रही हैं। तो दोस्तों, आज की शाम की कविताएं यहीं ख़त्म होती हैं। मिलते हैं अगले मंगलवार को। तब तक के लिए शब्बा खैर, गुड नाइट, वणक्कम, नमस्कार।